दूसरे राजियों से उत्तर प्रदेश लोटे लाखों प्रवासी मजदूर और श्रम्मिक अब उत्तर प्रदेश में ही काम करें, इसको लेकर उत्तर प्रदेश सरकार ने इनको यूपी में ही रोजगार दिया जाए। इसके लिए सरकार ने रूप रेखा दयार कर ली है। जिसके तहट साड़े साथ लाख प्रवासी श्रंकों को रोजडार दिया जाएगा। इसके लिए IIA और नर्डेकों के साथ सरकार MOU साइन करें। सरकार की कोशिश है कि हर उद्योगिक इकाई में वर्तमान शम्ता के अलावां दस कामगारों को और अर्जेस्ट किया जाए। CM योगी ने उद्योगों को हर संभव मदद देने के निर्देश दिये है। सरकार दोरा लिया गया फैसला जिसमें IIA और नेकड़ को इन्होंने अथराइस किया है कि मैन पावर को इसकिल ट्रेनिंग और साथ में अविलेबिल्टी और एक तरीके के ब्रिज का काम करेगी ये दोनों संगठन सरकार और श्रमिक के बीच में और उनको ट्रेनिंग देकर कि उनको द्योग के हिसाब से किस तरीके की जल्दी मैन पावर उसमें इस्तमाल हो सकती है वो एक शॉट ट्रेनिंग कोर्स कराकर एक तरीके के रिफ्रेश्मेंट कोर्स कराकर के सरकार की जो ये योजना है वो बहुत ही काबिले तारीफ है और इसको निश्चित रूप से इ कि ऐसा कर पाने में सक्सफल हो पाते हैं तो ये बहुत बड़ा मील का पत्थर सावित होगी तरकार के इस फैसले का कॉंग्रेस ने स्वागत तो किया है लेकि कॉंग्रेस सवाल भी ठाएं कॉंग्रेस प्रवक्ता आसिर्जवी रिंकू ने कहा है कि इस समय आब्दा का वक् प्रवासी मजदूरों के लिए वो क्या कर रहे हैं जो आज दूसरे राजों से लोटके उत्तरपरदेश में आ गए हैं और वो कार कर रहे हैं उसी कि करम में आज उत्तरपरदेश की सरकार ने मीडिया मनेजमेंट करते विए एक घुशना कर दी है कि साड़ साथ लाग में रखा काला धन आएगा और उस काले धन से पंदा पंदा लाग हर हंदुस्तानी को मिलेगा जैसे उत्तरपरदेश सरकार के एक मंत्री ने घुशना करी थी तो सहाब उत्तरपरदेश के जितने भी अधिवक्ता करने हैं उनको पांच पर सजार रुपे देगी चूंकि उ कितने हमारे मजदूरों को रोजगार दे सकते हैं जब सरकार ने अभी पूछा है सरकार को स्वेम नहीं पता कि उनके प्रोजेक्ट कहां चलना है उसमें कितने लोगों को रोजगार दे सकते हैं तो कैसे मीडिया मनेजमेंट करते वे आपने आके कह दिया कि साड़ा साथ ल साथ ही इस बात का भी ध्यान रखा जाए कि शंकों को उनके अनुभों और इसकिल के अनुसार इस्थानी इस्तर पर रोजगार मिले आपको बता दें कि लहाबाद हाई कोट में राजसरकार से पूछा है कि दूसरे राजियों से आ रहे मजदूरों और उनके परिवार के इला कार से ले आउट प्लान पेश करने को कहा है